राधे राधे मेरे प्यारे भाइयों, बहनों, माताओं व बंधुओं, Sanskar Ki Baatein चैनल में आपका स्वागत है। बंधुओं, आज मैं आपको बताने जा रही हूँ 2023 में छठ पूजा कब की जाएगी, कब नहाए खाए होगा और खरना होगा और कब व्रत का पारण किया जाएगा। बंधुओं, यदि आपने YouTube channel Sanskar Ki Baatein अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर करें, ताकि आपको हमारी आने वाली सभी वीडियोस सबसे पहले दिखाई दे सके। बंधुओं, छठ पूजा एक महापर्व है जो बिहार, झारखंड और पूर्वी उत्तर प्रदेश में मनाया जाता है। ये महापर्व कार्तिक मास में आता है। बंधुओं, छठ पर्व साल 2023 में 17 नवंबर से शुरू हो रहा है। कार्तिक मास की शुक्ल पक्ष की षष्ठी तिथि को छठ का पर्व मनाया जाता है। इस महापर्व में छठी मैया की पूजा अर्चना की जाती है और उगते सूर्य को अर्घ दिया जाता है। छठ का पर्व मुख्य रूप से 4 दिन तक चलता है। बंधुओं, छठ पूजा की शुरुआत पहले दिन नहाए खाए के साथ होती है। इसके बाद दूसरे दिन खरना और तीसरे दिन डूबते सूर्य को अर्घ दिया जाता है और चौथे दिन उगते सूर्य को अर्घ देकर इस व्रत का पारण किया जाता है, जो कि 22 नवंबर को किया जाएगा। बंधुओं, छठ के इस पर्व को महिलाएं और माताएं अपनी संतान की लंबी आयु और अच्छे स्वास्थ्य और खुशहाली के लिए रखती हैं। ये व्रत कठिन व्रतों में से एक है। इस व्रत में महिलाएं 24 घंटे से अधिक समय के लिए निर्जल रहती हैं। इस दिन व्रती को पूरे दिन व्रत रखना होता है। शाम को व्रती महिलाएं मिट्टी के चूल्हे पर गुड़ वाली खीर का प्रसाद बनाती हैं। व्रत के तीसरे दिन सूर्य देव की पूजा की जाती है। इस दिन महिलाएं शाम के समय तालाब या नदी में जाकर सूर्य भगवान को अर्घ देती हैं और चौथे दिन सूर्य देव को जल देकर छठ का समापन किया जाता है। बंधुओं, छठ पूजा की पारंपरिक ठेकुआ रेसिपी क्या है? छठ पूजा में ठेकुआ का बहुत महत्व है। ठेकुआ ज्यादातर बिहार और झारखंड के लोग बनाते हैं और खाते हैं। ठेकुआ को छठ पूजा के मौके पर विशेष रूप से तैयार किया जाता है। ठेकुआ को खजुरिया या थिकारी के नाम से भी जाना जाता है। इसे विशेष रूप से छठ पूजा के समय बिहार, मध्य प्रदेश, झारखंड और पूर्वी उत्तर प्रदेश के क्षेत्रों में बनाया जाता है।
छठ से जुड़ी कथा। छठ देवी सूर्य देव की बहन है और उन्हीं को प्रसन्न करने के लिए भगवान सूर्य की आराधना की जाती है। व्रत करने वाले माँ गंगा और यमुना या किसी नदी या जलाशयों के किनारे आराधना करते हैं। इस पर्व में स्वच्छता और शुद्धता का विशेष ख्याल रखा जाता है। वहीं पुराणों में माँ दुर्गा के छठे रूप कात्यायनी देवी को भी छठ माता का रूप माना जाता है। छठ मैया को संतान देने वाली माता के नाम से जाना जाता है। माना जाता है ये व्रत संतान प्राप्ति और संतान की मंगल कामना के लिए रखा जाता है। बंधुओं, छठ पूजा के दिन साफ सफाई का विशेष ध्यान रखें ताकि छठ माता आपकी पूजा स्वीकार करें, आपके बच्चों का स्वास्थ्य सही रहे और आपके बच्चों का भाग्य उज्जवल हो। बंधुओं, यदि आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करने के साथ साथ शेयर करना ना भूलें। राधे राधे, जय श्री कृष्णा। बोलो छठी माता की जय हो, सूर्य भगवान की जय हो।